दोस्तों, reliance power की बात करें, स्टॉक के अंदर ज़बरदस्त गिरावट हुई है, काफ़ी ज़बरदस्त गिरा है स्टॉक और आगे की क्या संभावना बनेगी उसको समझने की कोशिश करेंगे। आखिरकार इसमें इतनी भयंकर गिरावट क्यों हुई है। दूसरी तरफ अगर हम jp power की बात करें, jp power भी ऊपर के लेवल से ज़बरदस्त गिरते हुए नीचे आया। पिछले दिनों ज़बरदस्त लगातार दौड़ा है, आप देख सकते हो कि अपर सर्किट भी काफ़ी लगे क्योंकि रिजल्ट बहुत ही बेहतर था, लेकिन उसके बाद में jp power में भी भारी गिरावट हुई। तो आज सिर्फ reliance power, jp power की बात नहीं है, पूरे के पूरे स्मॉल कैप में बहुत भारी पिटाई हुई है, सभी के सभी स्टॉक ज़बरदस्त धराशायी हुए। तो ये जो गिरावट हो रही है इसके पीछे असली वजह क्या है, उसको समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और क्या इस समय इन स्मॉल कैप से निकल जाना चाहिए या फिर डिप में खरीदारी का एक तरह से मौका निकल के आ रहा है, क्या करना चाहिए रिटेल इन्वेस्टर को, इन सारी बातों को जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले बाजार की बात कर ले तो आज बीएसई सेंसेक्स 71,072 के स्तर पे क्लोजिंग दी है, जहाँ पे 523 पॉइंट की गिरावट थी, यानी 0.73% की गिरावट थी बीएसई सेंसेक्स में। अब यहाँ पे जो गौर करने वाली बात है कि बाजार की शुरुआत तो काफ़ी पॉजिटिव हुई थी, लगभग 150 पॉइंट ऊपर पॉजिटिव शुरुआत की थी बाजार ने, लेकिन उसके बाद में जो गिरावट का जो माहौल बनने लगा वो लगातार गिरावट बढ़ी है। और ये आज बीएसई सेंसेक्स में गिरावट थी, आज जो गिरावट की वजह बनी है वो है स्मॉल कैप और दूसरे पीएसयू बैंक वगैरह, उन्होंने पूरा माहौल बिगाड़ा है। आज बीएसई मिड कैप में भी ज़बरदस्त गिरावट हुई है। आप देख ही सकते हो कि 38,531 के स्तर पे 1,038 पॉइंट की बम्पर गिरावट थी, यानी 2.62% गिरा बीएसई मिड कैप। और इससे भी बड़ी पिटाई हुई है यहाँ पे देख सकते हो स्मॉल कैप की 44,206 के स्तर पे क्लोजिंग थी बीएसई स्मॉल कैप की, जहाँ पे 1,443% की बम्पर गिरावट देखने को मिली, 3.16% गिरा है बीएसई स्मॉल कैप। तो आप देख ही सकते हो कि सेंसेक्स में तो लगभग आधा पौना परसेंट की गिरावट हुई है, मिड कैप में सवा दो परसेंट की गिरावट है, लेकिन स्मॉल कैप में सवा तीन परसेंट की बड़ी गिरावट हुई है। और ऐसे में reliance power हो या jp power कैसे बच के रह सकते हैं, सभी स्टॉक में अंदर आज वही कंडीशन हुई है। दूसरी तरफ देखो निफ्टी एनर्जी में भी आज काफ़ी बड़ी गिरावट थी, 38,097 के स्तर पे 940 पॉइंट की बड़ी गिरावट हुई है, यानी 2.41% गिरा है निफ्टी एनर्जी। ओवरऑल देखें तो पूरे के पूरे सभी सेगमेंट में काफ़ी बड़ी गिरावट हुई है। अब यहाँ पे जो चौंकाने वाली खबर निकल कर आई है कि इतनी भारी भरकम गिरावट में भी आज एफआई और डीआई दोनों ही बाजार में बायर थे, यानी दोनों की तरफ से खरीदारी की गई है। इसका मतलब यह है कि आज रिटेल इन्वेस्टर ने पैनिक सेलिंग की है, इसके पीछे कोई बड़े फंड हाउस नहीं थे जवाबदार। तो ये क्लियरली समझ में आ रहा है कि रिटेल इन्वेस्टर आज फंस गए। अब आप देख ही सकते हो कि आज डीआई की तरफ से 11,183 करोड़ का नया इन्वेस्टमेंट किया गया। सामने 9,472 करोड़ की बिकवाली की गई। तो उनकी जो खरीदारी का आंकड़ा निकल के आ रहा है वो 1,711 करोड़ पॉजिटिव है, यानी आज 1700 करोड़ का नया इन्वेस्टमेंट किया इस गिरते बाजार में। दूसरी तरफ अगर हम एफआईआई की बात करें तो एफआई ने आज 9,156 करोड़ का फ्रेश इन्वेस्टमेंट किया, सामने 9,030 करोड़ की उन्होंने बिकवाली की, तो उनकी खरीदारी भी 126 करोड़ पॉजिटिव है। ये बहुत महीनों के बाद ऐसा देखने को मिला जब बाजार में भयंकर गिरावट हो, उसके बावजूद भी एफआई और डीआई दोनों ही बायर बने, दोनों ने आज खरीदारी की है। इसका मतलब यह है कि पूरा का पूरा जो जिम्मेदारी है आज की गिरावट की वो रिटेल इन्वेस्टर की है, और ये बहुत बड़ी एक तरह से चिंताजनक बात है कि रिटेल इन्वेस्टर कभी भी पैनिक सेलिंग शुरू कर देते हैं और ये पूरा मामला बिगड़ जाता है। अब ये जो बड़ी गिरावट हुई बाजार में उसके पीछे पांच बड़े रीज़न है, उन रीज़न की वजह से ये पूरा का पूरा मामला आज बिगड़ा है। तो जो मार्केट एक्सपर्ट है उनके हिसाब से देखें तो ये जो स्मॉल कैप में आज स्पेशली गिरावट शुरू हुई और स्मॉल कैप की गिरावट ने पूरा कर वो सेंटीमेंट बिगाड़ा है। तो आप देख दो कि यहाँ पे आप समझ मनीष चौधरी जो बीपी इक्विटीज़ के रिसर्च हेड है उनका कहना है कि बाज़ार ऑलरेडी बहुत ज़्यादा दौड़ा है, यानी स्पेशली स्मॉल कैप में ज़बरदस्त तेज़ी बनी, मिड कैप भी दौड़े और दूसरे डिफेंस के शेयर, रेलवे के शेयर, पावर शेयर ये बहुत ज़बरदस्त दौड़े हैं, यानी कम समय में इन्होंने दुगना तीन गुना रिटर्न दे दिया और ऐसे में प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बनी थी। तो ये जो रीज़न बना है इसमें पहला रीज़न है प्रॉफिट बुकिंग का, यानी ये जो स्टॉक लगातार दौड़े उसकी वजह से प्रॉफिट बुकिंग आई है। अब यहाँ पे जो दूसरा रीज़न बन रहा है तो वो देख सकते हो कि ओवर वैल्यू, यानी ओवर वैल्यू हो गए स्टॉक काफ़ी ज़्यादा दौड़े, कम समय में इन्होंने कई ज़्यादा रफ्तार के साथ अपनी तेज़ी बताई। तो इस हिसाब से देखिए जो मार्केट एक्सपर्ट है उनका कहना है कि स्टॉक काफ़ी ज़्यादा स्मॉल कैप ओवर वैल्यूड हो गया था और ऐसे में करेक्शन की संभावना बनी थी और ये करेक्शन आ गया। तीसरा जो रीजन बना है वो मिडिल ईस्ट में क्राइसिस। मिडिल ईस्ट में जो जियोपॉलिटिकल टेंशन चल रही है, आप देख सकते हो कि लगातार युद्ध चल रहे हैं, जिससे जो हमारे लिए तो 85% हम इंपोर्ट करते हैं सारा फ्यूल, डीजल पेट्रोल यहाँ पे, और ऐसे में वहाँ पे जो बहुत ज़्यादा यहाँ पे वॉलेटाइल बन रहा है जो फ्यूल है, उसके हिसाब से उसका रीज़न भी निगेटिव बना बाजार के लिए, सेंटीमेंट बिगड़ता हुआ दिखाई देगा। इसके बाद जो चौथा जो रीज़न बन रहा है वो है less liquid nature. Small cap का जो लेस लिक्विड नेचर है उस वजह से यहाँ पे जल्दी से जल्दी लोग यहाँ पे निकलने की कोशिश भी कर लेते हैं, थोड़ा सा माहौल गड़बड़ाता है, यहाँ पे निकलने की कोशिश करते हैं। पांचवा जो रीज़न निकल के आ रहा है वो है अब पीएसयू, बैंकिंग, रेलवे और डिफेंस शेयरों में लोगों ने यहाँ पे ज़बरदस्त हैवी सेलिंग शुरू कर दी, क्योंकि उनको लग रहा था कि अब यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लेनी चाहिए। और एक बार जब ट्रिगर होता है, जब बाजार ऐसे ही गिरावट की तरफ चपेट में आता है तो फिर रिटेल इन्वेस्टर बहुत तेज़ी से बेचने लगते हैं। पिछले दिनों उन्होंने काफ़ी अच्छी खरीदारी की थी। तो ये जो पांच रीजन बने जिससे आज बाजार में गिरावट हुई है। अब jp power की बात करें तो देख सकते हो कि स्टॉक 22.10 पे क्लोजिंग दी, जहाँ पे 4.95% के ऊपर हमने गिरावट देखी, यानी 5% का यहाँ पे लोअर सर्किट लगा। अब सर्किट की लिमिट बड़ी होती तो और भारी भी गिरावट हो सकती थी, लेकिन पिछले दिनों जिस तरह से लगातार अपर सर्किट लगा उसके बाद में सर्किट लिमिट कम की गई है, तो यहाँ पे 5% की आज गिरावट हो गई और एक तरह से इसके लिए अच्छी बात रही कि 5% में ही ये सलट गया।
अब वैसे इसका इंट्राडे का जो हाई बना वो आज 24 का है और ये एकदम इसने फ्रेश हाई बनाई, यानी 24 तक स्टॉक गया और बिल्कुल एक नया इतिहास रचा, एक नया 52 वीक का हाई बना के, और ऊपर के लेवल से जैसे ही बाजार ने गिरावट का माहौल बनाया तो सीधा 24 से आ गया 22 पे, यानी अब पाँच, अ, परसेंट की बड़ी तेज़ी से आ गया स्टॉक। आप देख सकते हो कि 5% की गिरावट के ऊपर। तो ये हो गया आज पूरा मामला। अब यहाँ पे देख सकते हो कि काफ़ी दिन ज़्यादा स्टॉक दौड़ चुका है। ये 5 फरवरी को स्टॉक 19.90 के आसपास था, जहाँ पे 5% का अपर सर्किट लगा। 6 फरवरी को स्टॉक 20.85 के आसपास, जहाँ पे फिर से 5% का अपर सर्किट लगा। 7 फरवरी को स्टॉक 21.85 के आसपास है, जहाँ पे 5% का फिर से अपर सर्किट लगा। 8 फरवरी को स्टॉक 22.65 पर आए, जहाँ पे 3.7% की तेजी बनी। और 9 फरवरी को स्टॉक 23.25 के आसपास, जहाँ पे 2.6% की तेजी बनी। यानी स्टॉक लगातार दौड़ रहा था। और ऐसे में आज जिस तरह से बाजार गिरावट की चपेट में आए, इसमें आज गिरावट देखने को मिली। अब यहाँ पे एक बार पिवोट लेवल को चमक देख लेते हैं। तो यहाँ से गिरावट होती है तो 20 का पहला सपोर्ट है, टूटा तो 17 तक स्टॉक जा सकता है। गिरावट और जारी तो 16 तक भी जा सकता है। अब पॉजिटिव माहौल बना तो 24 का फर्स्ट रेजिस्टेंस इसको पार कर लिया तो 26 तक स्टॉक जाएगा। बड़ी तेजी और बनी तो 28 तक जा सकता है। ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस देखकर आपको इसकी स्ट्रेटेजी बनानी चाहिए। लेकिन मुझे लग रहा है कि जल्दी यहाँ पे फिर एक बड़ी तेजी की संभावना बनेगी, लेकिन अभी फिलहाल बहुत ज़्यादा स्टॉक दौड़ा है, थोड़ी सी गिरावट होगी। आप भी प्रॉफिट बुक करना चाहते हो एक बार कर सकते हैं। अब reliance power की बात कर लेते हैं, 26.15 पर क्लोजिंग थी, जहाँ पे 5% का लोअर सर्किट लगा। वैसे स्टॉक तो ऑलरेडी करेक्शन के दौर में दिखाई दे रहा है। इसने 33 का हाई बनाया था, उसके बाद स्टॉक लगातार नीचे आया, लेकिन आज इंट्राडे में इसने 27.80 का हाई भी बनाया था। ऊपर के लेवल से काफ़ी ज़्यादा गिरावट हुई है, पर ये स्टॉक में इतनी गिरावट की संभावना नहीं क्योंकि ऑलरेडी पहले से इसमें काफ़ी करेक्शन हो चुका है। तो पिवट लेवल के माध्यम से इसको भी समझने की कोशिश करेंगे आगे कि क्या इसके रेजिस्टेंस और क्या सपोर्ट रह सकते हैं। तो यहाँ से अगर गिरावट हो जाती है तो 25 का पहला सपोर्ट है, ये टूटा तो स्टॉक आपको 23 तक जाता हुआ दिखाई देगा। अब गिरावट और जारी रही तो फिर 21.92 तक जाएगा, यानी 22 के आसपास नीचे जाने की संभावना बनेगी। वैसे इतना नीचे जाने की संभावना दिख नहीं रही क्योंकि ऑलरेडी इसमें बहुत ज़्यादा करेक्शन हो चुका है। जैसे बाजार बाउंस बैक देगा इसमें बड़ी तेजी बन सकती है, क्योंकि ग्रीन एनर्जी सेक्टर से संबंधित कंपनी है और सरकार ने इसके लिए बहुत सारे नए स्कीम का ऐलान किए हुए है। सरकार आप देख सकते हो पूरा सपोर्ट दे रही है ग्रीन एनर्जी सेक्टर को, और सोलर रूफटॉप की जो योजना आई है 1 करोड़ घरों के ऊपर सोलर रूफटॉप लगाने का, इसका फायदा भी इसको मिल सकता है। ऐसे में इसमें संभावना पॉजिटिव बनी हुई है। अब ऊपर की तरफ मूव करेंगे तो जो फर्स्ट रेजिस्टेंस है वो 29 का है, इसको पार कर लिया तो फिर 30.93 तक स्टॉक जाता हुआ दिखाई देगा। अब यहाँ से देख सकते हो कि तेजी और जारी रही तो फिर 32.87 तक भी स्टॉक जा सकता है। वैसे ऑलरेडी 33 तक जाके आ चुका है, तो बिल्कुल इसमें जाने की कोई बड़ी बात नहीं है, संभावना है, आराम से जा सकता है। तो ऐसे में आप इसमें निवेश कर सकते हैं, निचले लेवल पे खरीदारी का मौका है। तो reliance power में तो थोड़ा सा आप जो है एक दिन का वेट करके खरीदारी कर सकते हैं, लेकिन jp power में भी आपको वेट करना चाहिए। मुझे लग रहा है कि इसमें थोड़ी गिरावट और होगी, स्टॉक लगातार दौड़ा है, प्रॉफिट बुकिंग की वजह से थोड़ा नीचे आएगा, फिर डीप में खरीदारी के बारे में सोचे। लेकिन ये दोनों स्टॉक अच्छे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए निवेश कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.